Gurukulprep daily headlines में आपका स्वागत है। आज 28 अक्टूबर के मुख्य समाचार। अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस अठारह से कला के प्रभाव का जश्न मनाता है। एनटीपीसी और भारतीय सेना ने दूरस्थ लद्दाख में सोलर हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड परियोजना शुरू की। मेटा ने भारत में आए नवाचार, अनुसंधान और कौशल विकास को बढ़ावा देने के लिए इंडिया एआई से साझेदारी की। यूरोपीय संसद ने लोकतंत्र की लड़ाई के लिए वेनेजुएला के नेताओं को सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया। भारतीय नौसेना ने उन्नत तटीय रक्षा के लिए नए एएसडब्ल्यू जहाज अभय का स्वागत किया। एयरबस ने दिल्ली में मुख्यालय खोला, दक्षिण एशिया के एरोस्पेस क्षेत्र के लिए समर्थन बढ़ाया। यूरोपीय निवेश बैंक ने शहरी गतिशीलता सुधार के लिए बेंगलुरु उपनगरीय रेलवे को वित्तपोषित किया। भारत ने मालदीव के सिविल सेवकों को शासन प्रशिक्षण प्रदान किया, द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत किया। एनविडिया ने एआई केंद्रित वृद्धि के साथ एप्पल को दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी के रूप में पीछे छोड़ा। चाणक्य रक्षा संवाद भारत की सुरक्षा और विकास पर वैश्विक दृष्टिकोण के साथ संपन्न हुआ।
आज के Gurukulprep हेडलाइंस के लिए बस इतना ही। सुनने और अपडेट रहने के लिए धन्यवाद। याद रखें, ज्ञान सफलता की कुंजी है और हम आपको नवीनतम घटनाओं से अपडेट रखने के लिए यहाँ हैं। आप Gurukulprep डॉट कॉम पर हर श्रेणी के टेस्ट प्रिपरेशन सकते हैं या प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। आप Gurukulprep अपडेट्स ऐप भी प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। कल फिर हमारे साथ जुड़े महत्वपूर्ण समाचारों के लिए। तब तक जिज्ञासु बने रहें, प्रेरित रहें और सीखते रहें। आपका दिन शुभ हो।